बिस्मिल्ला इर्राह्मान इर्राहीम, Assalamualaikum students, आप 1st year mathematics का lecture no.8 देख रहे हैं आज की lecture में हम next case discuss करेंगे, case 3, के इसमें quadratic irreducible non-repeated factors होंगे quadratic तो आप जानते हैं, degree 2 वाले, irreducible से कहा मुराद है? A quadratic factor is irreducible if it cannot be written as a product of two linear factors with real coefficients यानि ऐसा quadratic factor हो जिसके मजीद, यानि linear factor ना बनते हों, factorize ना हो सकता हो real coefficients के साथ, देखें quadratic factors reducible भी आते थे, जैसे हमने 5.1 का जो first question किया था question number 4 था, कि उसमें भी एक linear factor था और एक quadratic था, लेकिन फर्क यह है कि वो quadratic factor था, उसकी मिट टम ब्रेक करके हमने उसको factorize कर लिया था, real coefficients के साथ, यानि उसको irreducible नहीं था, वो reduceable था, यानि reduce हो सकता था, तो अगर इस तरह का quadratic expression हो, तो फिर पहले उसको factorize करना है, लेकिन यह देखें, यह irreducible है, इसके factor नहीं बनते है, real coefficients के साथ, तो इस सूरत में आपने क्या करना है, यह हमारे next case है, देखें, example number 1 है, यह page number 186 पे, कह रहा है, partial fraction बनाएं इनकी, तो इस पे अगर गोर करें, तो यह जो x plus 3 है, यह तो पुराना case है, first case, linear, non repeated, और x square plus 1, यह quadratic है, लेकिन quadratic कौन सावाल है, 8 radiusable, यानि इस plus 3 लिखते हैं, plus, यह जो irreducible quadratic factor होता है, इसके लिए 2 constants use करते हैं, एक x के साथ, और एक साथ, यह equation 1 बन गई, उसी तरह से multiply both sides by LCM, यह cancel हो जेंगे दोनों left से, right पे x plus 3 cancel होगा, तो यह के साथ x square plus 1 बना आजेगा, और bx plus c वाले factor के साथ, जब यह दोनों multiply होंगे, तो x square plus 1 cancel होजएगा, और x plus 3 वाला factor बचचेगा, यहाँ जो गलती करते हैं, ताप लोग वो यह है कि bx plus c पे bracket नहीं लगाते, तो उस दूरत में गलती का chance है, कि c के साथ सिर्फ multiply कर देते हैं, x plus 3 को bx फिर multiply नहीं हो रहा होगा, लेहाद अब bx plus c पे हमेशा bracket लगाया करें, तो यह equation 2 आ गए, यहाँ से हमें a और b की values मिल जाएंगी, सबसे पहले जो linear factor उसका फादा उठाते हैं, कि x plus 3 को 0 करें, तो x की value minus 3 आती है, इस पे equation 2 में put करें, इस equation में, जहाँ जहाँ एक सार है वहाँ पे minus 3 लिखेंगे, यहाँ minus 3 का square हो जाएगा, और यहाँ जहाँ minus 3 का square हो ज 9, 9 plus 1 is 10, तो 10 यहाँ पे राइट पे आजएगा, एक ही value के आएगी, यह 10 दो जाके divide होगा, तो a is equal to minus 2, एक value आ गई, अब यह जो quadratic factor है, इसके ओपर जो constants लिखे होते हैं, इनकी value comparison के जरीए निकलती है, तो हम equation 2 को दोबारा से लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं, कि हम coefficients क compare करने के काबिल हो जाए, तो 3x minus 11, a into x square plus 1, यह तो simplified है पहले ही, अब यह देखें, bx, bx plus 3 के साथ multiply होगा, और c भी multiply होगा, x plus 3 के साथ, जब b multiply होगा, x plus 3 के साथ, जब b multiply होगा, x plus 3 के साथ, तो b के साथ एक x भी मुझूद है, वो अंदर multiply होगा, एक एक power बढ़ जाएग तो यह बढ़ जेगा, x जब अदर multiply होगा, तो x square plus 3x, b के साथ, फिर c जब इसके साथ multiply होगा, तो यह इस तरह से आगए, अब हम coefficients को compare करते हैं, सबसे पहले x square को compare करते हैं, left hand side पे x square नहीं आरा, जहाद असका coefficient 0, right hand side पे x square का a coefficient a r है, plus b r है, तो यह लिखती है, अब a की value ह हमें मालूम थी के minus 2 है, यहाँ put कर दी, तो b की value आगई, plus 2, इसी तरह x कोफिजिन से गर compare करें, तो left hand side पे x कोफिजिन 3 है, right hand side पे 3 times b है, x कोफिजिन, यह देखें, यह इसके साथ 3 और b multiply हो रहे है, 3b plus x के साथ c b multiply हो रहे है, 3b plus c right side से आरे है, अब b की value हमें मालूम है, इसके 2 है, वो एर use करेंगे, 3 into 2, 6 हो जगा, यह देखें, right side पे, left side पे 3 था, यह 6 minus होगा, तो 3 minus 6 is minus 3, तो हम a, b, c, 3 हो की values मालूम हो गई, so equation 1 becomes, equation 1 में यह values put कर देंगे, यह देखें, a की value put कर दी, b की value और c की value, तो यह थी हमारी example number 1, इसको देखते हुए आपने question number 1 और free कर लेना है, उसमें भी इसी तरह से एक linear और एक quadratic factor, next देखें, इसी case के एक और problem है, question number 6 exercise 5.3, x square plus 1 over x cube plus 1, अब हमने जो cases पड़े हैं, वो तो linear के पड़े हैं, quadratic के पड़े हैं, तो इसका मतलब है, x cube plus 1 को split किया जा सकता है, आपको formula हो याद होगा, x cube plus 1 में हम लिख सकते है इसको a cube plus b cube, इसका formula होता है, a plus b into a square minus a b plus b square, a के जगा x है और b के जगा 1 है, तो इसको uniquely है, अब देखें, यह हमने जो अभी question किया, वो अला case बन गया, कि एक linear factor और एक quadratic, अब इस quadratic को सबसे पहले हमने चेक करना है, कि क्या, इसके factors तो नहीं बन सकते है, real coefficients के साथ, तो वो नहीं बन रहे थे, नहादा इस पर irreducible quadratic वाला, यानि case 3 apply करेंगे, उससे भी पहले, सबसे पहले हमने यह चेक करना होता है, कि यह जो fraction हमें दी गई है, पिछले question में भी आपने देख लेना है, कि क्या यह improper fraction तो नहीं है, तो उपर degree 2 है, नीचे 3 है, तो यह proper है, उपर वाल usable effector नहीं बन रहे, real, तो इसको है से लिख लिख लिए, दो constants के साथ यह equation 1, 1 की multiplying both sides by LCM, left से यह xq plus 1 पूरा cancel हो जएगा, इसको समझ लिए, आफिला left hand side, यह दोनों factor cancel हो जएगे, और right side पे a के साथ x plus 1 cancel होगा, दूसरा quadratic वाला multiply हो जएगा, plus b x plus c, इस पे मैंने आपको बत को 0 करते हैं, तो x की value minus 1 आजेगी, यह x plus 1 यहाँ पर, यह equal नहीं है, x plus 1 को 0 किया, तो यह x value minus हाई, equation number 2 में put करते हैं, तो minus 1 का square plus 1, a into minus 1 का square minus minus 1 plus 1, यह minus 1 plus 1 0 होजेगा, भी x plus c वाले, तो क्या बना, 1 plus 1, 2, left hand side पर आगा, right पर देखें, minus 1 का square 1, minus minus plus 1, plus 1, 3, तो 3, a is equal to 2, a की value आगे, 2 by 3, अब b और c की value नगाने के लिए हमें coefficients compare करने हैं, उसके लिए हम equation 2 को इस तरह से लिए हम coefficients को compare करने के काबिल हो जाएं, तो यह लिख लिए हमने equation 2 को दोबारा से compare करते हैं coefficients को, उसी तरह से b अंदर multiply हो ना, साथ उसके x था, तो यह x square plus x बन ज साथ पर a और b हैं, a plus b, a की value हमें मालूम थी, यह लिखती ही 2 by 3, यह दो जाकर minus होजेगा, 1 minus 2 by 3 equal होता है, 1 by 3 के, b की value भी आगे, अब x कोफिएंस compare करते हैं, left hand side पर x नहीं आ रहा है, लेहाजा उसका coefficient 0 होगा, right hand side पर x कोफिएंट 1 minus a है, एक x कोफिएंट b है, और फिर x कोफिएंट c है, तो minus a plus b plus a, अब a की value 2 by 3 थी, वो लिखती, b की value 1 by 3 थी, वो लिखती, minus 2 by 3 plus 1 by 3 is minus 1 by 3, left पर जाकर यह positive होजेगा 1 by 3, तो c की value आ गई, 1 by 3, तीनों consensus value हमें पता चल गी, तो equation 1 में put कर देते हैं, हर question की तरह, 2 by 3 over x plus 1, यह एक की value लिखी, यह b और c की value दोनों 1 by 3 थी, तो इसका अगर LCM लिए 3 तो यह आएगा x plus 1 उपर आएगा, वो जो नीचे LCM वाला 3 थी था, उसको यह ऐसे नीचे लिखनेंगे, तो यह आपका required answer है, next देखें, यह question number 8 है, आपके exercise 5.3 का, इसमें एक quadratic factor है, irreducible यह वाला, और साथ एक linear factor है, लेकिन वो repeated है, 5.2 वाला, इसको एक दफा सिंगल power के साथ लिख लेंगे, और एक बार x-1 के square के साथ, और यह जो quadratic है, यह irreducible है, यह इसके real coefficients के साथ factor नहीं बन सकते हैं, तो इसको, इसके उपर दो consonants लखाएंगे, C or D, C, X plus D, ऐसे, फिर वोई procedure multiplying both sides by, यह LCM से multiply करेंगे, तो left hand side पर यह दोनों cancel होजेंगे, 1 बचेगा, right hand side पर देखें, एक के नीचे x-1 था, जब यह दो factors multiply होंगे, तो X-1 की power 2 थी, एक power cancel होजेगी, X-1 की एक power आजेगी, और साथ, X square प्लस 2 आजेगा, B के साथ जब multiply होगा, तो X-1 का whole square cancel होजेगा, X square प्लस 2 बचेगा, और C, X plus D पर देखें, मैंने bracket लगाई है, यह बहुत ज़रूरी है, और X square प्लस 2 cancel होजेगा, X-1 का whole square बचेगा, यह कोईजन 2 है, यहां से हमें values मिलती है, तो सबसे पहले linear factor जो है repeated values की, उसको use करते हैं, X-1 को 0 किया, तो X-1 आ रही है, इसको इस उपर वाली कोईजन में put करते हैं, तो X जगा 1 put करेंगे, तो यह देखें, 1-1 0, यह वाला factor 0 हो गया, फिर यह स्टरम में बचेगी सिर्फ, 1 का square प्लस 2, यह, और यह CX प्लस 3 के साथ भी 1-1 0 हो जाएगा, तो left and side पे 1 था, right पे देखें, 1 का square 1 प्लस 2, 3, तो अभी की value आ रही है, 1 by 3, यही value थी जो put करके निकल सकती थी, अब बाकी आपको यादा, repeated वाले में यह वाली value और quadratic में यह वाली values comparison से निकलती हैं, तो यह ज़रा different question अभी देखें आँगे आप, कि equation 2 जो है, उसको दोब as it is लिखा हुए, cx plus d के साथ x minus 1 का whole square multiply हो रहा था, whole square का formula का हूला, x square minus 2x plus 1, a square minus 2ab plus d square, यह term जो चुछी तरह से लिखती, यह मजीद multiply हो रहा है, c के साथ जो x था वो अंदर इसके साथ multiply होगा, तो x cube minus 2x square plus x बन जेगा, इस तरह से, और d जब multiply होगा, इसके साथ तो यह देखें, सबसे पहले x cube जो highest power आ रही है, उसके कोफिशन compare करें, तो left hand side पी तो x cube नहीं है, उसका कोफिशन 0 आएगा, right hand side पे x cube के साथ a आ रहा है, और c आ रहा है, a plus c, अब ना हमें a की value पता है, ना हमें b की value पता है, तो यह as it is लिख रहे हैं, यह इनको solve करना x square के कोफिशन को compare करते हैं, तो left hand side पे x square भी नहीं आ रहा है, उसका कोफिशन 0 होगा, right hand side पे x square के साथ minus a, यह लिखती है, plus b, यह लिखती है, minus to c, यह लिखती है, और d, यह लिखती है, अब इन में से सिर्फ हमें b की value मालूम है, 1 by 3 वो यहां put करती, यह left पे जाके minus हो ज compare करते हैं, left hand side पे x नहीं आ रहा है, उसका कोफिशन 0, right hand side पे x के साथ 2 a r, यहां पे x नहीं इसको नहीं लिखेंगे, फिर यहां पे x के साथ c r, next हमने c लिखती है, यह देखें, फिर d के साथ minus 2, x के साथ minus 2 dr, यह लिखती है, यह हमारी अगली equation आ गी, equation number 5, और last में हम फि 0 degree term, यानि constants को compare करेंगे, left hand side पे जो constant आ रहा हो 1 है, right hand side पे constant minus 2 a आएगा, यह वाला, plus 2 b आएगा, यह वाला, इधर constant नहीं है, और plus 1 b, यानि प्लस d आएगा, तो इन में से हमें b की value मालूम है, 1 by 3 यह put की, तो यह 2 ones are 2 by 3 बनेगा, left minus होगा, 1 minus 2 by 3 is 1 by 3, यह हमारी छेटी क बना लिए, अब यह 4 equations है, equation 3, 4, 5, 6, इन में से हमने b की value हमें पता है, a, c, और d की value find करनी है, तो इन equations को गोट से देखते हैं, तो सबसे पहले चीज़ जो हमें नज़र आ रही है, हम यह करते हैं, के equation 5 और 6 में a, c, d आ रहे हैं और equation 1 में a, c, d आ रहे हैं, हम ऐसा करते हैं के यहां से d को cancel करते हैं, d इनको balance करते हैं, coefficients को और minus करके d को cancel करते हैं, a और c में हमारे पास एक और equation आ जागी, उसको 3 के साथ solve कर लेगी, तो हमारे पास 3 के साथ solve करेंगे, a और c की value ने कर आएगी, तो 4 और 5 को देखें, d cancel करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहां पे और 4 में d का कोफिएंट 1 है, और 5 में d का कोफिएंट minus 2 है, तो हम ऐसा करते है, equation 4 को 2 से multiply करके, इसके साथ add करते है, d cancel हो जागा, multiply है equation 4 by 2 and adding with equation number 5, तो equation 4 को जब 2 से multiply करेंगे, तो minus 2 by 3, यह लिखती है, minus 2a, यह लिखती है, plus, sorry, minus 4c, यह लिखती है, और plus 2d, यह लिखती है और इसको equation 5 के साथ, इसके साथ add करते हैंगे, यह लिखती है, अब इसको जब add करेंगे, देखें, minus 2 by 3 plus 0 is minus 2 by 3, minus 2a plus 2a, यह भी cancel हो गए, good, देखें, हम d को cancel करना चाहरे थे, यह हमें bonus मिला, 7a भी cancel हो गया, तो इसका मतलब है just c रहते हैंगा, तो c की value हमें मिल जएगी, तो देखें, minus 4 plus, minus 4c plus c, minus 3c, यह 3 दर जागे divide होगा, minus 3, तो minus minus plus, 3, 3 is a 9, तो c की value 2 by 9 आगी, देखें, हमें c की value मिल गई, अब यह जो c की value है, अब हमें b की value भी पता है, और c की value भी पता है, तो यह जो c की value है, अगर हम इसको equation 3 में put करें, तो हमें a मिल जाएगा, यह c की value को a में put करते हैं, put in equation number 3, तो 0 is equal to a plus c, यह c की value 2 by 9, यह left पर जाकर minus 4c का, तो a की value minus 2 by 9 आगी, अब हमें a, b और c की value पता है, d की value find करनी है, तो आप जिस तरह से भी निकलना चाहें, सबसे असान equation 6 है, उसमें a और d आ रहे हैं, अब a की value हमें पता चल गी है, तो यहा d की value, plus d, तो 2 को minus 2 से की है, minus 4, minus 2 और minus 2, plus 2 by, minus 2 को minus 2 से multiply करेंगे, plus 4, 4 by 9, तो लफ पर जाकर minus होजएगा, 1 by 3 minus 4 by 9, तो इनका calcium लिया, तो d की value आ रही है, minus 1 by 9, अब हमें सारी value मालूम होई है, तो देखें, बात बदफ़ ऐसा भी होता है, कि हमें equations को solve करके, constants की value नकालने पुटती है, अब हमें चारों constants की value मालूम हो गई है, इनको equation number 1 में put कर देंगे, तो equation 1 क्या बन जेगी, यह देखें, minus 2 by 9, यह A की value put की है, 1 by 3, यह B की value put की है, c की value 2 by 9 थी, और d की value minus 1 by 9 थी, इन दोनों का LCM लिया, तो जो LCM आया, वो निचे लिख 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 लि झाल